नमस्ते, आज हम बनाएंगे फूलजार सोडा, ये बहुती इजी और रिफ्रेशिंग ग्रिंक है अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई, तो लाइक और कमेंट ज़रूर करें और अगर आपने आप तक सब्सक्राइब नहीं किया, तो अभी जल्दी से कर दीजिए चलिए, इसके लिए बनाते एक कॉंसेंट्रेटेट फ्लेवर्ड चट्नी लेते हैं मिक्सी का जार, इसमें डालते हैं थोड़ा सा फुदिना, थोड़ा सा धिनिया थोटा सा अद्रक का टुकुड़ा चील के काट लेंगे एक या आधी हर इमेज भी काट कर डालतेंगे अब लेते हैं रेडी मसाला जिसका लिंक हम आपको देतेंगे यह हमने पिछले वीडियो में बनाया था अब लेते हैं एक चोथा ही चमच नमक और डाल देते हैं इसमें चार से पांच चमच शकर एक चोथा ही चमच हम जीरा पाउडर डालेंगे अब डालेंगे इसमें थोड़ा सा पांच और कुछ क्यूप्स बर्फ के अब ढकन करते हैं बन और इसे हम बारिक पीस लेते हैं एक स्मूथ पेस्ट बनकर तयार हो जाएगे इसे निकालते हैं हम पोरिंग बाउन में और इसमें निचोड़ते हैं हम एक नीबू का रस और इसे हम मिला देते हैं यह हमारी तयार है इसे हम एक छोटे से शॉट ग्लास में हम निकाल लेंगे यह तयार है अब एक ग्लास में त्री पोर्थ लिक्विड सोडा डालेंगे और अब बनाई हुई चट्नी का शॉट ग्लास उसमें धीरे से डालेंगे या आप उपर से भी यह चट्नी सोडा में पोर कर सकते हैं देखिए यह कितना सुंदर लग रहा है ग्लास में नीचे प्लेट रखना ना भूले क्योंकि चट्नी डालते ही यह सोडा ओवर्फलो होने लगेगा बिना रुके बस अब इसे उठाकर पी लीजिए अगर आपको यह रेसिपी पसल आई तो लाइक और कमेंट ज़रूर करें और अगर आपने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी जल्दी से कर दीजिए हम फिर आएंगे नए रेसिपीज के साथ और आपको यह रेसिपीज के साथ